अमीद है कि आपने फर्स्ट लेशन जिसमें मैंने ना का बूल आपको बताया था वो आपने अच्छी तरह से निकाल लिया होगा तो आपने अब सेकंड लेशन जो है वो हम शुरू करेंगे तो वो कैसे है धिन ना तिन ना तिन ना धिन ना ये बोल है दिन्न तिन्न तिन्न धिन्ना तो इसको हमने कैसे द handy na dhinn पहले बजयेंगे dhinn दhin जो है वो दोनों हाथों से बजएगा dhinnna जो आपने पहले सिखा है धिन्ना तिन्ना तिन्ना धिन्ना तो मेन जो है तिन ना तिन ना ये चलता रहेगा तिन इसको दबाना ऐसे दबाएंगे ये तिन की अवाज है और ये ना और बन गया तिन ना तो जब हम इसको दोनों को कठाप जाते हैं तो ये बन जाएगा धिन धिन अकेला आप जाएंगे तो तिन कठाप जाएंगे तो धिन इधर ना अकेला आप जाएंगे तो ना कठाप जाएंगे तो धा इसको counting में भी आप सीखिए counting में हो सकता है थोड़ा असानी से आपको समझ आ जाए 1, S, 2, S, 3, S, 4, S 4 तक की counting है और इधर S तो 1, S, 2, S, 3, S, 4, S तो या 1-2-3-4- जैसे भी आपको चाहें इसकी counting आप कर सकते हो तो 1, S, 2, S, 3, S, 4, S और ये वाला हाज है 1 और 4 पर इसको साथ में चलाना है जैसे 1, S, 2, S, 3, S, 4, S 1 और 4 पर ये जैसे 1, S, 2, S, 3, S, 4, S तो ये बोल क्या बने दिन्ना तिन्ना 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 बहुत सारे शबत बहुत सारे गाने बहुत सारे भजन इस ताल में आपको मिल जाएंगे तो इसकी आप अच्छी तरह से प्रैक्टिस करिए धन्यवाद